Dear students, now we are going to see how to apply filters in SPSS. और सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि सिंपल फिल्टर्स हम कैसे अप्लाई करते हैं SPSS में। तो उसको अप्लाई करने से पहले हम ये देखते हैं कि what is a data filtering. Data filtering is the procedure of sorting out the data from the larger data set. जब आपके पास एक बड़ा डाटा सेट है और उसमें से आप एक छोटे स्मॉलर डाटा सेट पे काम करना चाहते हैं तो फिर आप फ़िल्टर अप्लाई करते हैं। तो इस पे अप्लाई करने के लिए जो कमांड यूज़ होती है SPSS में उसको कहते हैं सेलेक्ट केसेस। ये कमांड आपको परफॉर्म करने के लिए डाटा के टैब पे जाना पड़ेगा। इसको क्लिक करेंगे तो आपको एंड पर एक ये टैब नज़र आएगा सेलेक्ट केसेस का। तो इसको आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ऐसा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। इस पे जो आपके पास बाय डिफ़ॉल्ट ऑप्शन आ रहा होगा वो ऑल केसेस आ रहा होगा। आपने उस ऑप्शन को जो है यहाँ पे क्लिक करना है, इफ़ केसेस पे इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, इफ़ कंडीशन इज़ सेटिस्फाइड। जब आप इफ़ कंडीशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का एक विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपने देखना है आपने किस वेरिएबल की बेसिस पे जो है डेटा को फ़िल्टर करना है। लेट्स सपोज दैट हम जेंडर की बेसिस पे जो है वो डाटा को फ़िल्टर करना चाहते हैं, तो आप जेंडर सेलेक्ट करेंगे। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद उसको इस जो है विंडो में लाएंगे और यहाँ पर जो आप जेंडर सेलेक्ट करना चाहते हैं मैन या वुमेन, उसका आप जो है कोड लिखेंगे, क्योंकि SPSS file में जो डाटा एंटर हुआ होता है वो कोड की बेसिस पे हुआ होता है। तो हम चाहते हैं कि हम सिर्फ जो है मैन का डाटा सेट के ऊपर काम करना चाहते हैं, तो हम जो है इस डाटा सेट में हमने जो कोडिंग की हुई है वो मैन की हमने की हुई है वन, तो हम यहाँ पे लिखेंगे जेंडर इज़ इक्वल टू वन और इसको कंटिन्यू के टैब, ये कोड लिखने के बाद हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये डायलॉग बॉक्स आ जाए आ जाएगा जिसमें ये आ रहा होगा if gender is equal to one, और उसके बाद आपने सिंपली ओके के ऊपर क्लिक करना। जब आप ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है जो मेन विंडो है उसमें जो जेंडर ज़ीरो है यानी वुमेन जो रिस्पोंडेंट्स है उनके केसेस के ऊपर ये आप देख रहे होंगे कि क्रॉस नज़र आ रहा होगा आपको। इट मीन्स दैट जब आप एनालिसिस परफॉर्म करेंगे तो वो जो वुमेन का डाटा सेट है वो आपके एनालिसिस में इंक्लूड नहीं होगा।